Hello and welcome to our series on vocabulary development. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है औपचारिक समझौता या संधि, जो कि दो देशों के बीच होता है या किन्हीं भी दो एंटिटी के बीच अगर कोई भी समझौता या संधि हो रही है तो उसके लिए जो आप वर्ड यूज़ करोगे वो होता है एकॉर्ड। क्या होता है? एकॉर्ड, राइट। अब इससे रिलेटेड सिनोनिम्स देखते हैं। तो सिनोनिम्स आपके हो जाएंगे पैक्ट, ट्रीटी, एग्रीमेंट या फिर डील, राइट। अब इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल है India has not violated any international accord by this test. Okay, जिसका मतलब ये हुआ कि भारत ने इस परीक्षण से किसी अंतर्राष्ट्रीय समझौते का उल्लंघन नहीं किया है। ओके, तो समझौते के लिए आप कौन सा वर्ड यूज करोगे? अकॉर्ड। चलिए नेक्स्ट है हमारा निर्धारित अवधि के दौरान बढ़ना या फिर वृद्धि होना। किसी भी चीज़ की जब देखिए वृद्धि होती है तो उसके लिए जो वर्ड होता है वो होता है एक्रू। ओके, चलिए इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे ग्रो, इंक्रीज और ऑगमेंट। ठीक है, ग्रो और इंक्रीज आपको याद रहेंगे, सिर्फ आपको ऑगमेंट को याद रखना है। तो ऑगमेंट का भी मतलब क्या होता है? किसी चीज़ में वृद्धि होना या उसमें बढ़ोतरी आना। ओके, तो इससे रिलेटेड जो एक एग्जाम्पल है वो है interest will accrue until payment is made. तो बिल्कुल सही बात है, आपका ब्याज बढ़ता जाएगा या आपके ब्याज में वृद्धि हो जाएगी जब तक आप भुगतान नहीं करोगे, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारा साहस। ओके, तो साहस के लिए देखिए बहुत सारे वर्ड होते हैं, लेकिन जो आज हम वर्ड डिस्कस करेंगे वो है ऑडेसिटी। ठीक है, ऑडेसिटी की एक और मीनिंग होती है जो मैंने पहले के वीडियोस में डिस्कस करी है, उसका मतलब होता है उद्दंडता। ओके, या जब आप कोई ऐसा काम कर देते हो जिससे कि सामने वाला चकित रह जाए तो वहाँ पे आप ऑडेसिटी यूज़ कर सकते हो। तो वो वर्ड नेगेटिव सेंस में यूज़ होता है, लेकिन जो साहस वाली जो मीनिंग है ऑडेसिटी की, ये एक पॉजिटिव सेंस में यूज़ होती है, राइट। चलिए अब इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे बोल्डनेस, डेयरिंग, फियरलेसनेस, ब्रेवरी या फिर करेज। ओके, अब एक इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है sky diving takes both audacity and skill. तो बिल्कुल सही बात है, स्काई डाइविंग जैसी एक्टिविटी करने के लिए आपको दोनों ही चीज़ों की आवश्यकता है, जो कि साहस और स्किल, ओके, यानी कि कौशल। चलिए नेक्स्ट है हमारा स्थिति आदि सुधारना या बेहतर करना। देखिए किसी भी चीज़ को जब हम बेहतर बनाते हैं, उसको इम्प्रूव करते हैं, तो उसके लिए जो वर्ड होता है वो होता है एमिलियोरेट, राइट। क्या होता है? एमिलियोरेट। तो आप इमेज से भी रिलेट कर पा रहे हो कि अगर कोई भी इंसान रेगुलरली एक्सरसाइज करता है तो उसकी जो फिजिकल हेल्थ है उसमें काफ़ी सुधार आता है, राइट।
इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स होंगे वो होंगे इम्प्रूव, बेटर, एनहेंस या फिर बूस्ट। अब इससे रिलेटेड जो एक एग्जाम्पल है वो देखते हैं। Everyone wishes to ameliorate his own condition. बिल्कुल सही बात है कि हर कोई अपनी स्थिति सुधारना चाहता है, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारी परोपकारिता या परहितवाद। देखिए जब आप दूसरों के लिए परोपकार, दूसरों के लिए कोई काम करते हैं, ठीक है, बिना कोई अपना फ़ायदा देखे उसमें, नफ़ा या नुकसान देखे, तो उसको परोपकार बोला जाता है, ठीक है। तो इसके लिए जो वर्ड होता है वो होता है एल्ट्रुइज्म, राइट। अब इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे सेल्फलेसनेस, सेल्फ सेक्रीफाइस, काइंडनेस या फिर गुडविल, ओके। इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है politicians are not necessarily motivated by pure altruism, okay, जिसका मतलब ये हुआ कि ज़रूरी नहीं कि राजनेता शुद्ध परोपकारिता से प्रेरित हों, ओके। नेक्स्ट है हमारा अपराध, पाप या उत्तरदायित्व आदि से मुक्त करना, ठीक है। तो इन चीज़ों से जब आपको मुक्त किया जाता है, जिसे आप दोष मुक्त करना भी बोलते हो अगर उसमें अपराध इन्वॉल्व हो, ओके, या निरपराध ठहराना, ठहरना, तो इसके लिए जो वर्ड होता है वो होता है एब्सॉल्व, ठीक है। तो तीन चीज़ों के लिए जब आपको मुक्त कर दिया जाता है, जैसे कोई अपराध किया हो आपने, कोई पाप किया हो, या कोई आप पे बर्डन हो, कोई उत्तरदायित्व हो, इन सब चीज़ों से जब आपको फ्री कर दिया जाता है तो वहाँ पे आप वर्ड यूज़ करते हो एब्सॉल्व, राइट। अब इससे रिलेटेड अगर आप इस इमेज को देखें तो आप रिलेट कर पाओगे कि यहाँ पे सलमान खान को जब जोधपुर कोर्ट ने क्या किया था, एब्सॉल्व किया था, ठीक है, जो चिंकारा, जो, आ, पोचिंग केस थी, ठीक है। तो इस तरीके से, ठीक है, किसी को जब कोर्ट से राहत मिलती है तो आप बोल सकते हो कि उसको एब्सॉल्व किया है उस पर्टिकुलर कोर्ट ने। तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे exonerate, discharge, acquit, exculpate, right. देखिए सॉरी यहाँ पे मेरे, मुझसे थोड़ी गलती हुई, जो इनको एक्विटल मिला था वो शायद आ, ड्राइविंग से रिलेटेड था, ना कि वो हंटिंग वाला, ओके। चलिए नेक्स्ट है हमारा, आ, इससे रिलेटेड एक एग्जांपल देखते हैं। This cannot absolve you from all responsibility, okay, जिसका मतलब ये हुआ कि यह आपको सभी जिम्मेदारी से मुक्त नहीं कर सकता है, राइट। तो गाइज आज के वीडियो में बस इतनी ही वोकेबलरी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।